खुशखबरी एक आई है हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर, जो मैं आपको बताऊंगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि कोई भी खबर हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई जैसे ही आती है आपको सबसे पहले पता चल सके। और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए, जिससे कि आपको हर नोटिफिकेशन हरियाणा पंचायत चुनाव का मिल सके। हरियाणा पंचायत चुनाव जितने बहुत ज़्यादा लेट होते जा रहे हैं, ये 24 फरवरी से पहले अब ये नई पंचायतें बन जानी चाहिए थी, पर अभी तक नई पंचायतें नहीं बन पाई है। पंचायत प्रतिनिधियों और आम जनता के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि पंचायत चुनाव होने की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम उठाया जा चुका है। जी हाँ, अब मत पेटियों की मरम्मत का कार्य शुरू हो गया है। जो मतपेटियां जम्मू कश्मीर में PanchayatElection के लिए गई हुई थी, अब वो वापस मंगवा ली गई हैं और उसका मरम्मत का कार्य स्टार्ट कर दिया गया है और 20 अप्रैल के बाद चुनाव की कभी भी डेट घोषित हो सकती है। पंचायती राज संस्थाओं के छठे आम चुनाव को लेकर जो मतपेटियों की मरम्मत का कार्य था उसको शुरू कर दिया गया है। ये मतपेटियां पिछले कुछ समय से इस्तेमाल की गई थी। अभी कुछ दिन पहले ये बैलेट बॉक्स वापस आ गए रोहतक और दूसरे स्टेट में गए हुए थे चुनाव के लिए, और पंचायत चुनाव के समय मतपेटियां तकनीकी रूप से सही मिली और इनके लिए अब ये चुनाव में काम आ सकती हैं। और बताया जा रहा है कि 2000 से अधिक मतपेटियों की अगले कुछ दिनों में ओवरहोलिंग करवा दी जाएगी, ताकि जब राज्य निर्वाचन आयोग पंचायती राज के आम चुनाव की घोषणा करे तो प्रशासनिक तैयारियां मुकम्मल मिले। इलेक्शन के लिए ईवीएम मशीनें मिलने में अभी और समय लगेगा, क्योंकि बेंगलुरु में राज्य निर्वाचन आयोग ने इस बार नई इलेक्ट्रॉनिक मशीनें मंगवाई हैं और पिछले 30 मार्च को चुनाव संबंधी सामग्री भी पहुंच चुकी है। लोक व सील लगती है मत पेटियों को। मतदान की प्रक्रिया शुरू करने से पहले मत पेटियों को चुनाव एजेंटों की मौजूदगी में अच्छी तरह से जांच करवाकर उस पर लॉक लगा दिया जाता है। इसके बाद लॉक पर पोलिंग पार्टी सील लगा देती है, ताकि जो कोई भी मत पेटी के साथ छेड़छाड़ करे तो उसकी जानकारी मिल सके। अब कर्मचारियों की टीम इस इन बैलेट बॉक्स के लॉक वाले हिस्सों पर ग्रीस और तेल लगा रहे हैं, ताकि इन पर आसानी से लॉक लगाने का कार्य किया जा सके। वहीं सहायक जिला निर्वाचन अधिकारी पंचायत जितेंद्र लाठर ने कहा, कहा है कि मत पेटियों की ओवरहोलिंग शुरू करवा दी गई है। जल्दी ही बैलेट बॉक्स को चुनाव के हिसाब से तैयार करवा लिया जाएगा। उनको बैलेट बॉक्स को भी तैयार करवा लिया जाएगा और मत पेटियों की भी अब मरम्मत की जा रही है। और ये महिलाओं का जो ओड इवन आरक्षण है उसके मामले में भी महिलाओं की जो याचिका दायर की थी, इस मामले की सुनवाई 20 अप्रैल को होनी है। अगर उस दिन मसले को लेकर कोई फैसला आ जाता है तो तुरंत बाद चुनाव की प्रक्रिया शुरू करवा दी जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि जल्द से जल्द हरियाणा पंचायत चुनाव शुरू होने वाले हैं। तो हरियाणा पंचायत चुनाव की अब ये ये सोच लीजिए कि अभी कुछ ही दिनों में डेट घोषित हो सकती है और 20 अप्रैल को जैसे ही सभी याचिकाओं के ऊपर जवाब आ जाता है तो हरियाणा पंचायत चुनाव की घोषणा जल्द से जल्द हो सकती है, क्योंकि अब कोरोना भी बढ़ता जा रहा है और इसलिए हरियाणा सरकार चाहती है कि कहीं लॉकडाउन ना लग जाए, उससे पहले पहले हरियाणा पंचायत चुनाव हो जाए। तो हरियाणा पंचायत चुनाव की ये थी बड़ी अपडेट। तो इसके लिए आप हमारा कोई भी नई खबर जैसे हरियाणा पंचायत चुनाव की आप अगर चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर नई डिटेल आपको समय पर पता चल सके। और वीडियो आप पूरी देखते हैं हमारी, इतना हमारे चैनल को पसंद करते हैं और लाइक करते हैं हमारी वीडियोज़ को, इसके लिए भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।